नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal सर, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली, टीचर्स फैमिली, शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों बात करेंगे एच एस टी टी 2023 एग्जाम की बात करेंगे, गणित maths class की बात करेंगे और ये क्लास नंबर आपका फोर्थ है। इस क्लास में हम महत्वपूर्ण क्वेश्चंस करने जा रहे हैं जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रश्न रहेंगे और इसके पहले थ्री क्लासेज कंप्लीट कर चुके हैं जिसका आई बटन पे यहाँ पे ऑलरेडी लिंक दे दिया गया है, तो आप लोग प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। तो चलिए देर न करते हुए क्लास को कंटिन्यू करते हैं। सभी लोग तैयार हो जाइए, रफ पेन कॉपी लेके बैठिए, आप लोग भी सॉल्व करते जाइएगा तो मज़ा आएगा क्लास में जी, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न देख लेते हैं, स्क्रीन पर दिया गया है। पहला प्रश्न दोस्तों पूछा जा रहा है, बहुत ही इंटरेस्टेड प्रश्न है, सभी लोग सॉल्व कीजिएगा कि यदि एक समकोण त्रिभुज के दो न्यून कोणों का अंतर पाई बटे टेन है तो रेडियन है कितना दिया गया है, एक समकोण त्रिभुज के दो न्यून कोणों का अंतर पाई बटे टेन रेडियन दिया गया है, तो उन कोणों का मान अंशों में कितना होगा। अब देखिए दो न्यून कोण दिए गए हैं, मतलब 90 से कम, यानी कोण ए प्लस कोण बी की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, 90 डिग्री। तो कोण ए धन कोण बी बराबर 90 अंश। उसी प्रकार कोण ए माइनस कोण बी, कोण ए माइनस कोण बी बराबर क्या दिया गया है आपका, पाई बटे टेन रेडियन दिया गया है। तो बाई पाई बटे टेन इंटू क्या हो जाएगा, पाई बटे टेन बराबर क्या हो जाएगा, पाई का मान 180 डिग्री। क्या मैं सही कह रहा हूँ? पाई बटे टेन इंटू एक सौ अस्सी बटे क्या हो जाएगा, पाई हो जाएगा। तो पाई से पाई कट जाएगा, 10 से 0 कट जाएगा, 18 डिग्री आपका बच होगा। तो समीकरण हमारा देख लेना है। पहला समीकरण कोण ए प्लस कोण बी बराबर 90 था, दूसरा समीकरण हमारा निकल के आता है कोण ए माइनस कोण बी बराबर कितना, 18 डिग्री निकल के आता है। तो दोनों समीकरण से हमें निकाल लेना है वैल्यू। तो दोनों ए प्लस बी बराबर हमारा कितना था, 90 था, तो ए माइनस बी हमारा कितना निकल के आ गया, 18 निकल के आ गया। तो दोनों से हम कोण के ए की वैल्यू निकाल लेंगे। समीकरण 1 2 से कोण, कोण ए की वैल्यू हमारी चौवन आ जाती है। चौवन और 18 जोड़िए कितना होता है, सभी लोग जोड़िए कितना हो रहा है। तो जब हमारी कोण ए की वैल्यू चौवन आ रही है तो बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, कोण बी की वैल्यू हमारी थर्टी सिक्स निकल के आ जाएगी। तो चौवन और छत्तीस किस ऑप्शन में दिया गया है, देखेंगे आपका सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। कोई भी डाउट हो कमेंट कीजिए, आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए हैं। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। ठीक दो बजे घड़ी की सुइयों के बीच का कोण रेडियन में होगा, कितने रेडियन में होगा? यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, ठीक दो बजे घड़ी की सुइयों के बीच कोण रेडियन में पूछा जा रहा है। देखिए ठीक दो बजे घड़ी की सुइयों के बीच का जो कोण होगा वह बराबर कितना हो जाएगा, थर्टी डिग्री इंटू टू कर देंगे, टोटल हमारा कितना होगा, सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। और यहाँ पे कोण रेडियन में दिया गया है, इसमें हम क्या करेंगे, सिक्सटी इंटू पाई बाई एक सौ अस्सी का आपका पाई गुणे एक सौ अस्सी का गुणा कर लेंगे, पाई बटे एक सौ अस्सी, जीरो से जीरो, छः कम छः, छः तीन अठारह, तो पाई बटे तीन हमारा वैल्यू निकल के आता है। तो दो, अगर ठीक दो बजे घड़ी के सुइयों के बीच का कोण कितने रेडियन में होगा, पाई बटे थ्री रेडियन में होगा। इसके साथ अगला प्रश्न है, यदि किसी त्रिभुज के कोण एक अनुपाते तीन अनुपाते पाँच के अनुपात में हो तो सबसे बड़े कोण का मान कितने रेडियन में होगा? सभी लोग कमेंट कीजिए। देखिए त्रिभुज के तीनों कोणों का योग सभी लोग जानते हैं एक सौ अस्सी डिग्री होता है, कंपलसरी जानते हैं। और अनुपाती योग क्या दिया गया है आपका, एक धन तीन धन पाँच बराबर नौ हो जाएगा। एक अनुपाते तीन अनुपाते पाँच दिया गया ना, इनको जोड़ेंगे पाँच तीन आठ एक, टोटल नौ हो जाता है। इसलिए सबसे बड़ा कोण हमारा क्या निकल के आएगा, पाँच बटे नौ गुणे एक सौ अस्सी, सबसे बड़ा कोण निकल के आ जाएगा। तो इसको काट आपका काट सकते हैं। सबसे बड़ा कोण की वैल्यू हमारी पाँच बटे नौ, तो नौ कम नौ, नौ दूनी अठारह, बीस आएगा। बीस पंचे कितना होता है, हंड्रेड होता है, तो हंड्रेड डिग्री क्या आ जाएगा, सबसे बड़े कोण का मान आ जाएगा। चूंकि अब रेडियन में दिया गया है तो हंड्रेड तो हमारा ये मान आ गया, रेडियन में दिया गया है तो गुणे पाई बटे एक सौ अस्सी कर लेंगे, जीरो से जीरो कट जाएगा और दो पंचे दस, दो नहीं अठारह, तो पाँच पाई बटे नौ रेडियन हमारी वैल्यू आ रही है, पाँच पाई बटे नौ हमारा बी ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे सही हो जाएगा। कोई भी डाउट हो बेफिक्र कमेंट कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, एक बल दिया गया है एफ बराबर पाँच आई दस जे पंद्रह के, एक कण पर कार्य करता है और इसे बिंदु ए बिंदु बी पर विस्थापित करता है। इस बल द्वारा किया गया कार्य बराबर होगा, किसके बराबर होगा? देखिए देखो दिया है हमारा एफ बराबर क्या दिया गया है, बल हमारा क्या दिया गया है, पाँच आई दस जे और पंद्रह के दिया गया है। इसलिए कण ए से बी तक का विस्थापन हमारा कितना निकल के आएगा, minus P V of B minus P dot V of A, अर्थात इसकी जो वैल्यू हमारी निकल के आ जाएगी वह हमारी कितनी निकल के आ जाएगी, सभी लोग बताएँ। देखिए दोस्तों, इसको सॉल्व करने पर I plus zero J plus three K minus three I minus J minus six K, यानी पहले आपको बी की वैल्यू करना है, माइनस ए की वैल्यू कर देना है। इसका जो आप दोनों को सॉल्व कर लेंगे, माइनस करेंगे, आई का आई से, जे का जे से, के का के से करेंगे तो आपकी वैल्यू निकल के आएगी ऋण टू आई धन जे धन नौ के, इतनी वैल्यू हमारी निकल के आ जाती है। इसलिए बल द्वारा किया गया कार्य कितना होता है, एफ डॉट बी हो जाएगा। अर्थात जो एफ की वैल्यू दी गई है, जो बी की वैल्यू दी गई है, बी की वैल्यू कितनी दी गई है वो हम निकाल के ले गए, ऋण टू आई धन जे धन नाइन के, ये आपकी बी की वैल्यू नहीं दी गई है, तो बी की वैल्यू क्या दी गई है, तो ऋण टू आई धन जे धन सिक्स के, इसका गुणा आपको जो ये दिया गया है इससे कर लेना है, एफ डॉट बी दिया गया है। तो जब आप इससे दोनों का गुणा करते हैं तो हमारी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 135 यूनिट आते आ जाएगी। तो यहाँ पे जो सी ऑप्शन दिया गया है सही हो जाएगा। देखिए छोटी छोटी चीज़ें आपको करना पड़ेगा, जब आप लोग यहाँ करेंगे तभी एग्जाम में कर पाएंगे। देखिए अवकल समीकरण दिया गया है ई की power y plus one cos x d x, e की power y sine x d y equal to zero, इसका हल पूछा जा रहा है। क्या आप लोग इसका हल कर सकते हैं? सभी लोग बताइए, क्या आप लोग इसका हल कर सकते हैं? देखिए सर्वप्रथम आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना है, कॉस एक्स लिख लीजिए, कॉस एक्स लिखने के बाद बटे में आपका साइन एक्स लिख लीजिए, और यहाँ पे डी एक्स प्लस ई की पावर वाई, ई की पावर वाई कर लीजिए, बटे ई की पावर वाई प्लस वन कर लीजिए, d y equal to zero लिख दीजिए। अब इसका समाकलन कर लेते हैं। समाकलन करने पर हमारी वैल्यू इसकी क्या आ जाती है, इसकी वैल्यू जो आ जाएगी लॉग साइन एक्स, फटाफट लिखते जाइए, प्लस लॉग कोष्टक के अंदर ई की पावर वाई प्लस वन बराबर लॉग सी।
ये हमारी वैल्यू निकल के आती है। इसको जब हम पूरा सॉल्व कर लेते हैं तो हमारी जो वैल्यू निकल के आ जाती है वह आ जाती है लॉग साइन एक्स ई की पावर वाई प्लस वन बराबर लॉग सी। तो लॉग जब हम दोनों तरफ से हटा देते हैं तो हमारी जो वैल्यू निकल के आती है वह आ, आ जाती है साइन एक्स कोष्टक के अंदर ई की पावर वाई प्लस वन बराबर सी के। किसमें दिया गया है देखेंगे, सेकंड ऑप्शन दिया गया है। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न था, सोल्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, सोल्यूशन हमें इजीली कर देता है। अगला प्रश्न है, अवकल समीकरण दिया गया है डी वाई डी एक्स बराबर one upon y square plus sine y का हल पूछा जा रहा है। क्या सभी लोग आप लोग कर सकते हैं? अवकल समीकरण दिया गया है, इस अवकल समीकरण को हमें सॉल्व करना है। चलिए सभी लोग सॉल्व कीजिए। देखिए हमारे पास जो दिया गया है वो क्या दिया गया है, ये हमें ध्यान देना है। हमें दिया गया है डी वाई डी एक्स बराबर one upon y square plus sine y दिया गया है। तो d x upon d y equal to, इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो इसकी वैल्यू हमारी क्या आ जाती है, y square plus sine y, y square plus sine y आ जाएगा। अर्थात डी एक्स बराबर क्या आ जाएगा यहाँ पे, डी एक्स बराबर y square plus sine y कोष्टक के बाहर डी वाई। अब दोनों ओर हमें क्या कर लेना, समाकलन कर लेना है। समाकलन कर लेंगे, डी एक्स बराबर कोष्टक y square plus sine y कोष्टक के बाहर डी वाई इक्वल टू इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, डी एक्स की एक्स आ जाएगी, तो एक्स बराबर वाई क्यूब आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, वाई स्क्वायर नहीं, y cube upon three minus cos y plus c. अब देखिए किसमें दिया गया है, एक्स बराबर y cube upon three minus cos y, तो आप देखेंगे जो डी ऑप्शन दिया गया है एक्स बराबर y cube plus upon three minus cos y plus c, D वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद अवकल समीकरण दिया गया है डी वाई डी एक्स बराबर x upon x square plus one. ये बहुत ही आसान प्रश्न है, इसको आप लोग कर लेंगे। सभी लोग बताइए क्या आप लोग इसको कर लेंगे? बहुत ही आसान है। इसको मैं तोड़े देता हूँ, डायरेक्टली अगर तोड़ेंगे तो डी एक्स से जो डी वाई दिया गया है इसको हम तोड़ेंगे तो डी वाई बराबर निकाल लीजिए इसको, डी वाई बराबर x upon x square plus one into यहाँ पे डी एक्स कर लीजिए, इतना तोड़ लीजिए और दोनों ओर समाकलन कर दीजिए। डी वाई का समाकलन करेंगे वाई आ जाएगा और x upon x square X square plus one d x करेंगे तो वन बाई टू पहले निकलेगा आप बाहर, ठीक है। इसके बाद two x upon x square plus one d x हो जाएगा। इसके बाद y equal to one upon two log हो जाएगा, x square plus one c आ जाएगा। तो यहाँ पे जो कौन सा ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन दिया गया है वह सही हो जाएगा, ठीक है। कुछ नहीं करना, समाकलन बहुत इंपॉर्टेंट है, समाकलन अवकलन ये दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। अगला वक्र वाई बराबर लॉग एक्स, जो एक्स एच और एक्स माइनस ई अंतर्गत घिरे हुए क्षेत्र का क्षेत्रफल दिया गया है, इसका सोल्यूशन क्या होगा। देखिए y बराबर लॉग एक्स मान लीजिए, ये आपका लेडी दिया गया है, तो y बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो हल करने पर हमें क्या प्राप्त होता है, x बराबर एक हो जाएगा। तो हमारा अभीष्ट क्षेत्रफल क्या निकल के आ जाएगा, integrator one upon e y d x. जब इसको सॉल्व करते हैं इंटीग्रेटर वन अपान ई कोष्टक के अंदर लॉग ई एक्स बाहर डी एक्स हो जाएगा। अर्थात जब इसको सॉल्व करते हैं तो x log x minus x कोष्टक के अंदर वन अपान ई, वन से ई तक। इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो e log e minus e कोष्टक बंद minus one log one minus one, यानी एक बार ई का करेंगे एक बार वन का कर लेते हैं, तो ई माइनस ई आ जाएगा, माइनस जीरो माइनस वन हो जाएगा। तो इसकी वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, ए का निकल के आएगी। तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन दिया गया है हमारा क्षेत्रफल एक हो जाएगा इसका। अब देखिए परवलय से प्रश्न पूछा गया है, परवलय दिया गया है वाई स्क्वायर प्लस बराबर फोर एक्स और सरल रेखा वाई बराबर टू ए एक्स के अंतर्गत घिरे हुए क्षेत्र का क्षेत्रफल पूछा जा रहा है। ये भी बहुत ही सिंपल सा प्रश्न हो जाता है, कैसे हो जाएगा। देखिए y बराबर फोर एक्स और y बराबर टू ए एक्स को हल करने पर हमें क्या प्राप्त होगा, x बराबर जीरो होगा या x बराबर वन अपान ए प्राप्त होगा, x बराबर जीरो या वन अपान ए प्राप्त होगा। इसी प्रकार y बराबर जीरो या दो प्राप्त होगा। तो अब इस क्षेत्रफल हमारा क्या बन जाता है, जीरो से लेके वन अपान ए तक हम निकालेंगे यहाँ पे f x minus phi x, f x upon minus phi x हो जाएगा और बाद में हमारा डी एक्स हो जाएगा। तो अभी क्षेत्रफल इसको आप सॉल्व कर लेंगे। अब बहुत ही सिंपल सा प्रश्न बन गया है, zero to one upon a कोष्टक के अंदर अंडर रूट में अपना क्या आ जाएगा, फोर ए एक्स आ जाएगा, क्योंकि एफ एक्स हमारा कितना दिया गया है, फोर ए एक्स आ जाएगा। अंडर रूट के अंदर माइनस टू ए एक्स कोष्टक बंद डी एक्स हो जाएगा। अब इसको हम टू अंडर रूट हमारा क्या निकलेगा, बाहर निकल के आएगा, टू अंडर रूट ए हमारा बाहर निकल के आ जाएगा, zero to one upon a x की power one upon two minus under root a x d x हो जाएगा। अब इसको आप लोग आसानी से सॉल्व कर लेंगे। आगे टू अंडर रूट एक हो जाएगा, दो बटे तीन एक्स की power three by two minus under root a x square upon two a square, जो फैक्टोरियल हमारा चलेगा zero to one upon a तक रहेगा। तो पहले जीरो करेंगे, इसके बाद वन अपान ए कर लेते हैं। तो जब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं तो टू अंडर रूट ए दो बटे थ्री ए की power three by two minus one upon two a की पावर थ्री बाई टू। जब इसको सॉल्व कर लेते हैं तो टू अपान ए आ जाएगा four minus three upon six is equal to one upon three a. तो वन अपान थ्री ए किसमें दिया गया है, देखेंगे सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि दो बल पी और क्यू यदि ऐसे कोण पर कार्य करें कि उनका परिणामी बल आर और बल के बल पी के बराबर हो। क्या दिया गया है, दो बल पी तथा क्यू यदि ऐसे कोण पर कार्य करें कि उनका परिणामी बल आर और बल पी के बराबर हो, तो यदि पी का दोगुना किया जाए तो नए परिणामी बल और क्यू के साथ बना कोण कितना होगा। सभी लोग बताइए। यहाँ पे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे मान लीजिए पी और क्यू के बीच का कोण क्या है, अल्फा मान लीजिए। यदि पी और क्यू के बलों का परिणामी आर बल पी के बराबर है तो आर स्क्वायर बराबर P square plus Q square plus two P Q cos alpha. इससे हमें क्या निकल के आएगा, पी स्क्वायर बराबर P square plus Q square plus two P Q cos alpha. या हम ऐसा लिख सकते हैं क्यू, क्यू स्क्वायर बराबर two P Q cos alpha बराबर जीरो के। या हम ऐसा लिख सकते हैं क्यू एंड कोष्टक के अंदर Q plus two P cos alpha कोष्टक बंद बराबर जीरो। तो बल क्यू शून्य के बराबर नहीं है, यह हमें यहाँ से पता चल रहा है, इसलिए Q plus two P cos alpha बराबर जीरो, यह हमारा पहला समीकरण आ जाएगा। अब यदि बल P को दोगुना होता है, यदि जो बल P दिया गया है अगर ये दोगुना हो जाता है, यदि बल टू पी और Q हो जाता है, तो माना इन बलों का परिणामी बल Q से थीटा कोण बनता है, अर्थात टेन थीटा बराबर Q sine alpha upon P plus Q cos alpha से। तो टेन थीटा इक्वल टू बराबर वैल्यू क्या आ जाएगी, two P cos alpha upon Q plus two P cos alpha, या टेन थीटा बराबर वैल्यू आ जाएगी two P sine alpha upon zero बराबर इन्फिनिटिव, अर्थात टेन थीटा बराबर वैल्यू क्या आ जाएगी, टेन नाइन्टी डिग्री, अर्थात थीटा बराबर नाइन्टी डिग्री आ जाएगी। तो परिणामी कोण हमारा क्या हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके साथ हम बात करेंगे अगले प्रश्न की। एक पिंड दो सौ छप्पन फुट ऊंची मीनार की चोटी से गिराया गया और उसी समय एक पिंड मीनार की जड़ से इस वेग से फेंका गया कि वह उसे मीनार की चोटी तक ले जाने के लिए पर्याप्त है। वे मीनार के जड़ से निकली ऊंचाई पर मिलेंगे। ठीक है, वो मीनार के जड़ से कितनी ऊंचाई पर मिलेंगे ये आपको बताना है। तो माना मीनार की जड़ से फेंके गए पिंड का आरंभिक वेग मान लीजिए यू है। दोनों पिंड के गति आरंभ करने में समय आपका टी सेकंड है और बाद में जड़ से ऊंचाई पर हमारा एच ऊंचाई पर मिलता है। तो ऊंचाई एच आपका समय जो दिया गया है टी सेकंड में और वेग आपका यू हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपकी निकल के आ गई। इसके बाद जब ये चीज़ें हमारी मिल जाती हैं तो फिर हमारा फार्मूला काम करता है। लेकिन फार्मूला के पहले ये जान लीजिए कि मीनार के जड़ से फेंका गया पिंड केवल दो सौ छप्पन फुट की ऊंचाई तक जाता है, इसलिए भी स्क्वायर बराबर U square plus two F G two F H इससे निकालेंगे। फार्मूला क्या होता है, वी स्क्वायर बराबर U square plus two F S से निकाल लेंगे। तो v की वैल्यू, वी स्क्वायर की वैल्यू जीरो दी गई है, U square minus two into thirty two into two fifty six. यहाँ पे u की वैल्यू हमारी क्या निकल के आती है, एक सौ अट्ठाईस फुट प्रति सेकंड।
गिरते हुए पिंड के लिए निकालेंगे कितना आ जाएगा, गिरते हुए पिंड के लिए दो सौ छप्पन माइनस एच बराबर एक बटे दो गुणे बत्तीस गुणे टी स्क्वायर। तो ऊपर फेंके गए पिंड के लिए क्या आ जाएगा, एच बराबर एक सौ अट्ठाईस T minus one upon two thirty into thirty two into T square. अब ये समीकरण हमारा दूसरा हो गया। पहला समीकरण क्या था, जो गिरते हुए पिंड का हमने निकाला था, दो सौ छप्पन माइनस एच बराबर एक बटे दो गुणे बत्तीस गुणे टी स्क्वायर, ये गिरते हुए पिंड का, और ऊपर फेंके हुए पिंड का है एच बराबर एक सौ अट्ठाईस टी माइनस एक बटे दो thirty two into T square. इन दोनों समीकरण को जोड़ देना है। जब इन दोनों समीकरण को जोड़ देंगे तो दो सौ छप्पन बराबर एक सौ अट्ठाईस टी, यानी टी बराबर कितना आ जाएगा, टू सेकंड्स आ जाएगा। तो समीकरण एक में टी का मान रख दीजिए। तो समीकरण एक हमारा क्या था, दो सौ छप्पन माइनस एच, दो सौ छप्पन माइनस एच बराबर सोलह गुणे दो का स्क्वायर कर देंगे। तो एच की वैल्यू हमारी क्या निकल के आ जाती है, दो सौ छप्पन माइनस चौंसठ निकल के आ जाएगा, बराबर एक सौ बानवे फुट आपका निकल के आ जाएगा। तो देखेंगे आपका जो डी ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न है कि यह व्यक्ति जो नदी के किनारे खड़ा है, नदी के दूसरे किनारे पर स्थित एक वृक्ष का उन्नयन कोण साठ डिग्री है। जब वह चालीस मीटर पीछे हटता है तो कोण थर्टी डिग्री हो जाता है। नदी की चौड़ाई बताइए। कोई भी व्यक्ति नदी के किनारे खड़ा है, नदी के दूसरे किनारे पर स्थित एक वृक्ष का उन्नयन कोण साठ डिग्री पाता है। जब वह चालीस मीटर पीछे हटता है तो कोण थर्टी डिग्री हो जाता है। तो नदी की चौड़ाई हमें बताना है। इसके लिए हमें डायग्राम बनाना ही पड़ेगा, सभी लोग जानते हैं। एक हमें यहाँ पे डायग्राम बना लेते हैं, ठीक है। ये डायग्राम बना लेंगे तो आप लोगों को आसानी होगी हमें समझाने में और आपको समझने में। ये बी ए बी डाल लेते हैं, ये आपका सिक्सटी डिग्री है और ये आपका थर्टी डिग्री है। अब इस चित्र में देखिए वृक्ष यहाँ पे एच ऊंचाई दी गई, ओ पी आपका वृक्ष हो गया। नदी की चौड़ाई क्या निकल के आ जाएगी, जीरो टू सिक्सटी डिग्री। और ए से बी जो व्यक्ति दिया गया है उस पर चालीस मीटर है, तो बी से ए तक इसकी जो दिए गई है चालीस मीटर दिया गया है। और ये नदी की चौड़ाई है, ओ ए हमारी नदी की चौड़ाई हो जाती है। तो इस चित्र में देखा गया कि बी बराबर एच कॉट थर्टी, बी बराबर यहाँ पे क्या निकल के आ रहा है, एच कॉट सिक्सटी निकल के आ रहा है। क्या निकल के आ रहा है, बी बराबर एच कॉट सिक्सटी डिग्री निकल के आ रहा है। तो बी प्लस चालीस बराबर कॉट थर्टी, बी प्लस चालीस बराबर क्या हो जाएगा, कॉट थर्टी हो जाएगा।
तो बी अपान बी प्लस चालीस हो जाएगा, बी अपान बी प्लस चालीस बराबर कॉट सिक्सटी बटे कॉट थर्टी बराबर क्या आ जाएगा, one upon under root three under root बटे अंडर रूट थ्री बराबर एक बटे तीन, अर्थात थ्री बी बराबर बी प्लस चालीस के। तो टू बी बराबर क्या आ जाएगा, चालीस के आ जाएगा। तो बी बराबर चालीस बटे दो मतलब बी की वैल्यू बीस मीटर आ जाएगी। तो यही तो पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, ट्वेंटी मीटर्स हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, बिंदु एक दो ऋण चार से गुजरने वाली रेखा दी गई है, एक्स माइनस आठ बटे तीन बराबर वाई धन उन्नीस बटे ऋण सोलह बराबर जेड ऋण दस बटे सात एवं एक्स बटे एक्स माइनस पंद्रह बटे तीन बराबर वाई माइनस उनतीस बटे आठ बराबर जेड माइनस पाँच बटे माइनस पाँच पर लंब रेखा का समीकरण पूछा जा रहा है। तो इसमें लंब रेखा का समीकरण आपका क्या हो जाएगा, बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है, दो लाइन का केवल प्रश्न है। देखिए एक दो ऋण चार से गुजरने वाली रेखा की बात करेंगे तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, एक दो चार से गुजरे तो एक्स ऋण एक बटे एल बराबर वाई ऋण दो बटे एम प्लस जेड धन चार बटे एन। अब इसको हमें निकाल लेना है, परंतु परंतु थ्री एल माइनस सोलह एम धन सात एन बराबर नौ दिया गया है। क्या दिया गया है, परंतु थ्री एल माइनस सोलह एम धन सात एन बराबर जीरो के दिया गया है। तो थ्री एल धन आठ एम ऋण पाँच एन बराबर जीरो के, तो अभीष्ट रेखा क्या हो जाएगा हमारा, निकल के आ जाएगा एक्स ऋण एक बटे दो बराबर वाई ऋण दो बटे तीन प्लस जेड प्लस चार बटे छः। ये किसमें दिया गया है, किस ऑप्शन में दिया गया है, पहला ही ऑप्शन दिया गया है। मैंने कहा था केवल दो लाइन का प्रश्न है आपका। अगला प्रश्न देख लेते हैं, वह अनुपात जिसमें समय समतल दिया गया है y बराबर जीरो, जिसमें बिंदु दो चार सात दिए गए हैं, तीन पाँच आठ को मिलाने वाली रेखा को विभाजित कर रहा है। समझिएगा ध्यानपूर्वक, वह अनुपात जिसमें समतल y बराबर जीरो पर बिंदु दो चार सात तीन पाँच आठ को मिलाने वाली रेखा को विभाजित करता है। माना अनुपात p अनुपात q मान लीजिए, अनुपात क्या मान लेना, p अनुपात q अनुपात मान लीजिए। चूंकि उस बिंदु का y निर्देशांक शून्य है, यहाँ पे y बराबर जीरो दिया गया तो y निर्देशांक यहाँ पे शून्य दिया गया है, जहां बिंदु आपके दो चार सात और तीन पाँच आठ को मिलाने वाली रेखा समतल y बराबर जीरो पर काटती है। कितने पर, y बराबर जीरो पर, इसलिए जीरो बराबर ऋण पाँच पी धन चार क्यू बटे पी प्लस क्यू के।
तो यहाँ पे हमारी वैल्यू निकल के आ जाएगी। वैल्यू क्या निकल के आएगी, minus five P plus four Q equal to zero. तो फाइव पी बराबर फोर, फोर क्यू हो जाएगा, ये कह सकते हैं फाइव पी बराबर फोर पी कर सकते हैं, या पी बटे क्यू बराबर चार बटे पाँच, यानी चार अनुपाते पाँच की बात की जा रही है, तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। रेखा A A X sec theta plus B Y tan theta बराबर ए तथा A X tan theta plus B Y sec theta बराबर बी, जहाँ थीटा प्राचल है, इसके परिच्छेद बिंदु का पथ पूछा जा रहा है। देखिए ध्यानपूर्वक समझ लीजिए दोस्तों, ध्यानपूर्वक आपको समझना है और समझने के लिए आपको दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। देखिए समझना क्या है यहाँ पे आपको, यहाँ पे क्या दिया गया है, A sec theta plus B Y tan theta बराबर A, A X tan theta plus B Y sec theta बराबर बी, जहाँ थीटा आपका प्राचल है तो प्रतिच्छेदी बिंदु का बिंदु पथ कौन सा हो जाएगा, वह आपका बहुत ही आसान है, वह हो जाएगा एक अतिपरवलय हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे, एक अतिपरवलय की बात करेंगे। इसके बाद जो अगला दिया गया है कि परवलय वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स के बिंदु A two square two eighty one पर अभिलंब खींचा गया है, जो पुनः बिंदु टू एटी टू का स्क्वायर टू ए टू पर मिलता है, तब हमारी वैल्यू क्या हो जाएगी, तो तब हमारी वैल्यू जो हो जाएगी आपके इनमें से कोई नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे जो दिया गया है वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स के बिंदु दिए गए हैं, ए टू का whole square A two square plus two A two one और two A two square plus two A two two दिया गया है। तो यहाँ पे आपका ना टी वन बराबर टू टी टू होगा, ना टी वन स्क्वायर बराबर टू टी टू होगा बराबर जीरो, ना टी वन टी टू बराबर एक होगा। तो यहाँ पे हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला दिया गया है, यदि वृत्त जिनकी त्रिज्याएं आर और आर क्रमशः एस बराबर जीरो व एस डैश बराबर जीरो को लंबकोणी वृत्त पर का समीकरण है, तो इसका जो मान हो जाएगा वह हमारा हो जाएगा एस बटे R plus minus S dash बटे आर. सिंपल सी बात है, एस बटे R plus minus S dash बटे आर बराबर जीरो। सेकंड ऑप्शन जो बी वाला दिया गया वह हमारा सही हो जाएगा। दोस्तों यदि लेमडा समुच्चय एफ सदिश समिष्ट वी एफ पर रैखिक संकारक है का अभिलाक्षणिक मान है, तब किसी बहुपद पीटी का अभिलाक्षणिक मान कितना हो जाएगा। तो वाई समुच्चय एफ सदिश समशिष्ट वी एफ का रैखिक संकारक का अभिलाक्षणिक मान, तब किसी बहुपद पीटी का जो अभिलाक्षणिक मान हो जाएगा वह आपका हो जाएगा पी लेमडा। कितना हो जाएगा, पी लेमडा हो जाएगा। पीटी की जगह क्या हो जाएगा हमारा, पी लेमडा हो जाएगा।
अगला है, यदि लेमडा व्युत्क्रमणीय रूपांतरण टी का एक अभिलाक्षणिक मान है तो टी इनवर्स का अभिलाक्षणिक मान कितना होगा? सभी लोग बताइए। तो टी इनवर्स का अभिलाक्षणिक मान पूछा जा रहा है, तो इसका राइट ऑप्शन हमारा लेमडा इनवर्स हो जाएगा, क्योंकि लेमडा का व्युत्क्रमणीय रूपांतर टी दिया गया है, इसका अभिलाक्षणिक मान टी इनवर्स है, तो टी इनवर्स का अभिलाक्षणिक मान क्या हो जाएगा आपका, लेमडा इनवर्स हो जाएगा। इसके बाद आपका अगला है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, आइए देख लेते हैं और आपका फीडबैक जान लेते हैं। देखिए इस प्रश्न को अगर ध्यानपूर्वक समझें, इसमें जो आपका व्यू दिया गया है, इसमें दिया गया है x का मान बराबर होगा, x का मान निकालना है, तो ये आप लोग आसानी से कर लेंगे। डेल बराबर x plus A into x minus B into x plus C plus x plus B into x minus A into x minus C. इसको विस्तार कर लेना है बस, इसको विस्तार आप लोग कर लेंगे। जब लोग आप लोग इसको विस्तार करेंगे तो आपकी जो x की वैल्यू निकलेगी वह शून्य निकलेगी। आपको केवल इसको विस्तार कर लेना है, जीरो के बराबर रख लेना है। क्या रख लेंगे, जीरो के बराबर आपको क्या रख लेना है, वही आपकी लिख लेना है x minus B into x square minus A x plus C x plus A C. कोष्टक बंद कर दीजिए, फिर प्लस कर दीजिए एक्स प्लस बी, कोष्टक बंद, फिर कोष्टक शुरू, x square minus A x plus C x plus A C. इसको आप सॉल्व कर लीजिए, इसकी एक्स की वैल्यू आपकी जीरो निकल के आ जाएगी। ठीक है, सी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और अगला प्रश्न जो आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में सारणिक दिया गया है, इस सारणिक का मान पूछा जा रहा है। सारणिक आपकी दी गई, इस सारणिक का मान पाई होगा, ई होगा, जीरो होगा या E minus pi plus under root दो होगा। तो इस सारणिक का मान क्या होगा ये आपको कमेंट करके बताना है, ये आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में प्रश्न है। तो I hope आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन को। सभी लोग इसी तरह क्लास को अटेंड कीजिए। और शाम को सेवन पी एम में हमारी पेडागॉजी शिक्षण शास्त्र की क्लास होगी, जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो सभी लोग सेवन पी एम में लाइव क्लास के साथ जुड़िएगा। मैं आपके साथ jaiswal सर मिलता हूँ आपकी अगली क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।